Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं reliance communication एलटीडी के बारे में। और गाइस काफ़ी दिनों से अगर कल ही देखा जाए तो स्टॉक ऊपर जा रहा था। पिछले दो या तीन दिनों से अगर देखा जाए तो स्टॉक में अच्छी रैली हमें देखने को मिल रही थी, पॉजिटिव वे में स्टॉक जा रहा था और ये इसी का फ़ायदा उठाया है कई लोगों ने और प्रॉफिट बुकिंग आज देखने को मिली है स्टॉक में फ्राइडे के दिन। और यही कारण है कि आज स्टॉक गिर गया है। आज स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिली, अच्छा खासा स्टॉक में आज गिरावट आई। और आप देख सकते हो क्लियरली यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग ही आपको देखने को मिलेगी। काफ़ी ऊपर तक ये ट्रेड कर रहा था बट काफ़ी हद तक ये नीचे की ओर आ गया है और क्लोजिंग इसने दी है लगभग तीन रुपये पंद्रह पैसे पे। तो गाइस बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में इसके ट्रेड वैल्यू के बारे में और काफ़ी कुछ बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना, काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है वीडियो। और अगर आप इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर देखें करंट प्राइस के बारे में तो तीन रुपये पंद्रह पैसे पे क्लोजिंग दी है। और वही अगर बात की जाए तो स्टॉक अच्छा खासा लगभग जीरो पॉइंट दस पैसे के आसपास गिरता हुआ भी नज़र आ रहा है। वही अगर बात करें परसेंटेज में तो थ्री पॉइंट ज़ीरो एट परसेंट की गिरावट भी देखने को आपको मिल जाएंगी। वही बात करें गाइस, इसमें ओपन आज हुआ था लगभग तीन रुपये पच्चीस पैसे पे। तीन रुपये पच्चीस पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था और उसके बाद हाई भी लगाया था लगभग तीन रुपये तीस पैसे का और लो लगाया है इसने तीन रुपये दस पैसे का और तीन रुपये पंद्रह पैसे पे इसने क्लोजिंग दे दी। और वही अगर बात की जाए मार्केट कैप की तो मार्केट कैप भी अच्छा खासा तगड़ा है इसका, आठ सौ बयालीस पॉइंट उनसाठ हज़ार करोड़ के आसपास का, सॉरी आठ सौ बयालीस पॉइंट उनचास करोड़ के उनसाठ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। और हम इसे एक मिड कैप शेयर तो नहीं, स्मॉल का स्मॉल कैप शेयर कह सकते हैं। और अच्छा खासा रिकवर करने की कोशिश कर रहा है। और रेजिस्टेंस लेवल के बारे में भी हम बात करें तो तीन रुपये तीस पैसे का रेजिस्टेंस लेवल है। और वही अगर बात की जाए सेकंड रेजिस्टेंस लेवल की तो तीन रुपये पैंतीस पैसे आपको यहाँ पर दिख जाएगा। थर्ड रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ तो तीन रुपये पैंतालीस पैसे आपको दिख रहा है। वही सपोर्ट लेवल में अगर देखें तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल में देखें तीन रुपये पंद्रह पैसे, जैसे कि इसने आज सपोर्ट लिया है इस लेवल पे। वही अगर बात करें सेकंड सपोर्ट लेवल की तो तीन रुपये जीरो पाँच पैसे तक इस सपोर्ट लेवल लेता हुआ नज़र आ रहा है। वही थर्ड सपोर्ट लेवल की अगर बात करें तो तीन रुपये यहाँ पर नज़र आ जाएगा। तो सपोर्ट लेवल के बाद गाइज हम बात कर चुके हैं और तीन रुपये पंद्रह पैसे पे इसने सपोर्ट लिया है, जैसे कि सपोर्ट लेवल के हिसाब से हम देखें तो। और वही आगे चले तो आप देख सकते हो यहाँ पर तीन रुपये पाँच पैसे तक भी आ सकता है, बट अगर ऊपर जाएगा तो ये तीन रुपये तीस पैसे तक है। क्लियरली प्रॉफिट बुकिंग ही है गाइस ये। और वही अगर बात करें प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में तो प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में अगर देखा जाए तो यहाँ पर छः रुपये आप देख सकते हो, सॉरी छः रुपये नहीं, लगभग six point minus six point zero six percent की इसमें यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। वही बात की जाए इसमें अगर वन मंथ के प्राइस परफॉर्मेंस की तो पॉजिटिव था ट्वेंटी वन परसेंट के आसपास, बब गिरता हुआ नज़र आ रहा है। और थ्री मंथ्स की अगर बात करें तो minus thirty three point thirty three percent के आसपास गिर रहा था। और वन ईयर की अगर बात करें तो सिक्सटी थ्री परसेंट तक पॉजिटिव ही हमें नज़र आ रहा था और थ्री इयर्स की बात करें तो नेगेटिव हमें जाता हुआ नज़र आ रहा है। वही गाइस आगे बढ़े तो ट्रेड वैल्यू के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, क्या कुछ इसमें ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रही है। तो वहीं अगर देखा जाए तो आज इसमें लगभग दो करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिला है और कॉम्बिनेंट डिलीवरी यहाँ पर डिक्लेयर अभी तक हुई नहीं है। वही अगर बात करें एस्टरडे की तो एस्टरडे में भी आप देख सकते हो लगभग चार करोड़ के आसपास की यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है। और वही बात करें कॉम्बिनेंट डिलीवरी की तो थ्री करोड़ के समथिंग यहाँ पर नज़र आ रही है। वही बात करें वन वीक के एवरेज यहाँ पर तो फोर करोड़ के समथिंग की यहाँ पर ट्रेड डिलीवरी देखने को मिल रही है। और वही अगर कॉम्बिनेंट डिलीवरी की अगर बात की जाए तो टू करोड़ के समथिंग यहाँ पर नज़र आ रही है गाइस। वही अगर बात करें यहाँ पर वन मंथ के एवरेज की तो थ्री करोड़ के समथिंग है। और वही अगर बात करें कॉम्बिनेंट डिलीवरी की तो टू करोड़ के समथिंग आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या कुछ कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से यहाँ पर नज़र आएगा। तो 83 परसेंट तक के आसपास की बाइंग कॉल अभी भी इसमें है। 83 परसेंट तक की बाइंग कॉल अभी भी इसमें है गाइस और काफ़ी पॉजिटिव है काफ़ी कुछ लोग इसमें। और लगभग थ्री परसेंट की सेलिंग भी आप, सिक्स परसेंट की सेलिंग भी आपको दिख जाएंगे स्टॉक में, जो कि एक थोड़ी हल्की ही है बट ज़्यादा नहीं है, बट बाइंग के मुकाबले देखा जाए तो इसे कुछ नहीं लगता है इसके सामने। और 11 परसेंट तक की होल्डिंग आपको यहाँ पर दिख रही है और जो कि काफ़ी अच्छी बात है। होल्डिंग और जो बाइंग है वो काफ़ी ऊपर जा रही है और वही अगर सेलिंग की बात की जाए तो सेलिंग काफ़ी कम है। गाइस आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या कुछ इसमें रेवेन्यूज़ जनरेट हुए हैं स्टॉक में। तो रेवेन्यूज़ की अगर बात करें तो काफ़ी डाउन ट्रेंड में जाता हुआ हमें नज़र आ रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो क्लियरली कि ईयर ऑन ईयर जो इसमें गिरता हुआ एक ग्राफ दिखाई दे रहा है, ये कह रहा है कि स्टॉक में काफ़ी कुछ बुरा हुआ। और वही अगर रूमर्स की बात करें तो काफ़ी कुछ नुकसान इसे झेलना पड़ा। एक टाइम पे आठ सौ रुपये पे ट्रेड करता था और अभी ये आ गया है तीन रुपये तक, तो काफ़ी कुछ स्टॉक में हुआ है। वहीं गाइस अगर रेवेन्यू की बात करें 2017 में कहाँ पर रेवेन्यू था देख सकते हो आप, लगभग छः हज़ार पाँच सौ चौपन करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था, वहीं गिर गया था लगभग 2018 में चार हज़ार पाँच सौ तिरानवे करोड़ के आसपास आ गया था। और 2019 की अगर बात करें तो 4015 करोड़ के आसपास था। वही 2020 में देखें तो एक हज़ार एक छः सौ पिचासी के आसपास आ गया था, एक हज़ार छः सौ पिचासी करोड़ के आसपास। 2021 में अगर देखें तो सात सौ साठ लाख साठ करोड़ के समथिंग यहाँ पर देख जाएगा। नेट प्रॉफिट में भी अगर देखें तो गाइस 2017 में ऊपर की ओर था, लगभग 242 करोड़ था, वहीं डाउन ट्रेंड में आते गया और 2018 में ये हो गया लगभग माइनस चौबीस करोड़ के आसपास। वही 2019 की बात करें तो माइनस आठ सौ उनसत्तर करोड़ है। वही 2020 की अगर बात करें गाइस तो यहाँ पर लगभग दस हज़ार आठ सौ ग्यारह करोड़ के आसपास है। 2021 में ही अगर देख ले तो पाँच हज़ार आठ सौ ग्यारह करोड़ के आसपास यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो एक कुछ इसमें हमने बता दिया है नेट प्रॉफिट के बारे में भी, और वही आगे बढ़े तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो आ, क्या कुछ इसमें होल्डिंग्स है। शेयर होल्डर्स की जो होल्डिंग है वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है किसी भी स्टॉक के लिए, और वही आप देख सकते हो। तो जो पब्लिक होल्डिंग है तो पब्लिक होल्डिंग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है। आप देख सकते हो पब्लिक के कुछ यहाँ पर शेयर्स है 89.13% के आसपास, लगभग उनबे पॉइंट तेरह परसेंट के आसपास की जो होल्डिंग्स है वो सिर्फ पब्लिक की है। और वही अगर बात करें डीआई की होल्डिंग तो डीआई की होल्डिंग zero point twenty one percent के आसपास है, zero point twenty one percent के आसपास है गाइस। वही अगर बात करें इसमें एफआई की होल्डिंग तो एफआई की होल्डिंग काफ़ी कम है और है ही नहीं, ये मान के चलिए आप, वही है two point zero twenty one के परसेंट के आसपास ही होंगी मेरे हिसाब से। तो यहाँ पर तो क्लियरली देखने को नहीं मिल रहा है, बट एक ही को टेक कर दिया गया है यहाँ पर। और वही अगर बात करें इसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग तो फाइव पॉइंट एटी परसेंट के आसपास की होल्डिंग दिख जाएंगी आपको यहाँ पर प्रमोटर्स की। और गाइस वही आगे अगर बढ़ा जाए तो अदर्स की अगर होल्डिंग देखें तो उनकी भी होल्डिंग आपको दिख जाएंगी यहाँ पर लगभग आ, वो होल्डिंग है यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी सिक्स परसेंट। तो क्या कुछ होल्डिंग्स थी उसके बारे में हमने डिस्कस किया है। और जो टॉप प्रमोटर्स में होल्डिंग है, जो टॉप प्रमोटर्स है इसके, वो three point thirty three percent holding है किसकी, Reliance Ondas enterprises and ventures private limited की है three point thirty three percent के आसपास रही। और रिलायंस के कैपिटल लिमिटेड की one point zero seven percent है। वही Reliance fine turbine installators industries private limited की दिख जाएंगी zero point thirty one percent के आसपास। कोकिला डी अंबानी की दिख जाएंगी ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी और अनिल डी अंबानी की दिख जाएंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। तो यहाँ पर जो धीरूभाई अंबानी थे उनकी वाइफ की भी है और जो अनिल अंबानी की जो मदर है उनकी भी होल्डिंग है। वही अगर बॉडीज कॉर्पोरेट की बात की जाए पब्लिक होल्डिंग में तो four point twenty one percent के आसपास है। क्लियरिंग मेंबर्स की है फोर पॉइंट इलेवन परसेंट के आसपास, और एन आर आईज़ की है one point nineteen percent, Mithilesh और सिंह की दिख जाएंगे one point sixty three percent है, रुद्र प्रताप नारायण की है one point zero eight percent और आई ई पी एफ की दिख जाएंगे ज़ीरो पॉइंट एटी परसेंट के आसपास। तो जो होल्डिंग्स है उसके बारे में भी हमने डिस्कशन कर लिया है। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। जो आज इसमें गिरावट थी उसमें डरने की बात नहीं है। पेनी स्टॉक में हाँ भले ही रिस्क होता है, बट जब ये बढ़ते हैं तो काफ़ी रिटर्न्स भी देते हैं। सो गाइज़ आप अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से कंसिस्टेंस होकर अगर इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो अपना पैसा तो आप बिल्कुल लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। सो गाइज़ वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.